Hello everyone, welcome to Level Up Learning. My name is Simran Gumber. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आपको अपना पेपर कैसे अटेंड करना होता है। मैं आपको एक एग्जाम्पल दिखाने वाली हूँ कि किस हिसाब से आप अपने आंसर्स लिख सकते हो। दस मार्क्स के क्वेश्चन के लिए आपको कितनी शीटों में अपना आंसर लिखना है और कैसे लिखना है, पाँच मार्क्स के क्वेश्चन के लिए कितनी शीटों पर कितना आंसर लिखना है और कैसे टाइम को मैनेज करना है, कैसे प्रेजेंटेशन को फॉलो करना है ताकि आपके एट्टी परसेंट से ज़्यादा मार्क्स आ सके। तो इस वीडियो को जरूर अच्छे से देखना। सबसे पहले जब आप IGNOU में एग्जामिनेशन देने जाते हो तो आपको जो आंसर बुकलेट मिलती है वो कुछ इस तरह की बुकलेट होती है और उसमें क्या होता है, उसमें ना आपको एक्स्ट्रा शीट नहीं मिलती। मान लो आपको आपके आंसर की ऐसी बुकलेट मिल गई तो इस बुकलेट में ही आपको अपने सारे आंसर्स लिखने हैं। जितना मैंने अपने टाइम देखा है या फिर जो स्टूडेंट्स बताते हैं उस बुकलेट में अप्रॉक्सीमेटली थर्टी शीट्स होती हैं। थर्टी शीट्स किस हिसाब से, मान लो one two three four five six, ऐसे टोटल थर्टी शीट्स होती हैं। तो उस पूरी थर्टी शीट्स में आपको अपना एग्जाम जो भी क्वेश्चंस अटेंड करने हैं कंप्लीट करने होते हैं। एक्स्ट्रा शीट्स नहीं मिलती तो पहले ही ध्यान में रख के अपने आंसर्स लिखना कि ऐसा ना हो पहले लंबे लंबे आंसर्स लिखते गए और बाद में शीट खत्म हो गई। ठीक है जी। अब उसके बाद अब मान लो ये मेरा क्वेश्चन पेपर है, जैसे मैंने हिंदी में आंसर लिखा हुआ है ना, तो मैं हिंदी का क्वेश्चन पेपर दिखाती हूँ। अब देखो नोट में यहाँ पर क्या लिखा हुआ है ये भी देख लो। Blue pen, black pen, pencil और स्केल जरूर लेकर जाना क्योंकि ये आपके आंसर्स में ज़रूरी है, क्योंकि हेडिंग्स तो हम ब्लैक पेन से लिख देते हैं और मेन हमारा जो आंसर की एक्सप्लेनेशन होती है वो ब्लू पेन से लिखते हैं, और कुछ अंडरलाइन करना हो तो पेंसिल और स्केल काम आता है। ठीक है। अब यहाँ पर देखो नोट में लिखा है किन्हीं पांच प्रश्नों के उत्तर दीजिए, मतलब हमें टोटल पांच क्वेश्चंस अटेंड करने हैं बीस बीस नंबर के। सौ नंबर का पेपर है ना। अब अगर ये टोटल शीट्स थर्टी हैं तो आपको पांच क्वेश्चन के लिए, एक बीस मार्क्स के क्वेश्चन के लिए छह शीट्स मिलती हैं। पांच छह तीस, मतलब पहला क्वेश्चन अगर मान लो दस दस नंबर के इसके दो पार्ट हैं, बीस नंबर का है, तो इसके लिए आपको छह शीटों में अपना आंसर कंप्लीट करना है। Let suppose one two three four five six, यहां तक आपका क्वेश्चन नंबर वन पूरा कंप्लीट हो जाना चाहिए बीस नंबर का, तभी आपका जो जैसे पेपर चलेगा बाकी क्वेश्चन पूरे तरीके से अटेंड हो पाएंगे। ठीक है जी। अब आंसर की प्रेजेंटेशन की तरफ आ जाते हैं। Let's suppose आप क्वेश्चन नंबर वन कर रहे हो, तो जैसे मैंने यहाँ पर लिखा है ना प्रश्न एक, उसका क पार्ट, अगर जो भी क्वेश्चन आप कर रहे हो अगर प्रश्न वन कर रहे हो तो उसका क और ख दोनों पार्ट करने जरूरी हैं, और वो भी एक साथ, मतलब पहले क करा उसके बाद ख कर लेना, ये नहीं क आगे कर दिया ख कहाँ कर रहे हो, ऐसे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर मैंने सेंटर में लिख दिया प्रश्न एक क पार्ट और उसका बॉक्स बना दिया, ताकि आपके एग्जामिनर को पता चल जाए जो आपका पेपर चेक कर रहे हैं कि यहाँ से न्यू क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है, ऐसे बीच में कोई क्योस ना बचे। एक और इंपॉर्टेंट चीज, कुछ बच्चे कहते हैं मैम हम ना यहाँ पर भी लाइंस ड्रॉ कर लेते हैं, यहाँ पे भी ड्राइंग्स ड्रॉ कर ली, यहाँ पे भी, कोई ज़रूरत नहीं है, अननेसेसरी टाइम वेस्ट करते हो तुम लोग अपना। तुम्हें पता है पेपर में तीन घंटे तुम्हें लिखना होता है, तो तुम्हारा माइंड, तुम आधा दिमाग खर्च वहीं कर देते हो, लाइनें डालते रहो लाइनें डालते रहो। वैसे ही इतनी कम पेज है आपके पास आंसर लिखने के लिए, लाइनें डाल डाल के तुम उसे और खराब कर देते हो। तो ऐसा मत करना, लाइंस डालने की कोई नीड नहीं है। ऊपर लिखा प्रश्न एक क बॉक्स बना दिया कि अलग से पता चल गया, फिर मैंने यहाँ भी लिख दिया उत्तर एक क पार्ट, ठीक है जी। अब ये दस मार्क्स का क्वेश्चन था, दस मार्क्स का था तो मुझे तीन शीटों में लिखना था, वन और ये आ गया दूसरा पेज और ये आ गया तीसरा पेज, ठीक है। क्योंकि हमारे पास एक पूरे क्वेश्चन के लिए बीस मार्क्स के लिए छह पेज थे, तो दस मार्क्स के लिए हमारे पास तीन पेज हैं। अब दस मार्क्स का क्वेश्चन आप किस तरीके से अटेंड करोगे? अब इन्होंने क्वेश्चन में जो पूछा था उसका हमने एक जनरल आइडिया दे दिया, थोड़ा सा एक्सप्लेन करके छोटा छोटा दो पॉइंट्स लिख दिए। यहाँ से स्टार्ट करा, ऐसे लिख दिया, यहाँ पे थोड़ा सा मैंने गैप दे के लिखा है ताकि पता चल जाए ये उत्तर एक है। उसके बाद यहाँ पे दो छोटे छोटे पॉइंट्स लिख दिए। अब मैं जिन मेन पॉइंट्स को समझाना चाहती हूँ वो मैंने फ्लो चार्ट लिखा कि प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल प्रदान करने के महत्व, और पांचों पॉइंट्स ये मैं समझाना चाहती हूँ आगे, तो ये फ्लो चार्ट बना के लिख दिया कि मैं आगे इन पांच पॉइंट्स को एक्सप्लेन करूंगी। दस मार्क्स का क्वेश्चन है ना, दस मार्क्स का क्वेश्चन है तो पांच बड़े बड़े points with their example sufficient रहेंगे। उसके बाद अब देखो यहाँ पर मैंने पहला पॉइंट लिखा निर्णायक अवधियां, उसके बाद डॉट डॉट डाल के यहां से लिखना स्टार्ट कर दिया जीवन के पहले वर्ष। यहाँ पे ना जब यहाँ पर होता है ना आंसर तो इसको ज्यादा पीछे तक मत लिखना, क्यों? क्योंकि जब आपकी ऐसे शीट होती है, ऐसे खुलती है ना, तो पीछे के वर्ड्स छुप जाते हैं, तो थोड़ा गैप दे के यहाँ की साइड लिखना, ये वाला गैप थोड़ा खाली छोड़ देना ताकि कोई भी अक्षर छुपे नहीं, ठीक है। अब उसके बाद पहली लाइन लिखने के बाद सेकेंड लाइन यहां से मत स्टार्ट करा करो, जब तुम यहां से स्टार्ट करते हो ना फिर तुम्हारी ये हेडिंग बीच में गुच्चड़ मुच्चड़ मतलब मिक्स हो जाती है, ऐसा नहीं करना, थोड़ा सा गैप देके यहां से ही स्टार्ट कर देना। ये लाइन लिखते गए, उसके बाद थर्ड लाइन यहां से स्टार्ट कर देना ताकि आपकी ये वाली जो राइट पॉइंट है वो अलग से दिखता रहे। उसको एक्सप्लेन कर दिया। तुम्हें पता है तुम सिमरन मैम के स्टूडेंट्स हो, उदाहरण लिखना हर पॉइंट में जरूरी है। उदाहरण लिखने से आपके मार्क्स का लेवल यहाँ से यहाँ पहुंच जाता है, क्योंकि आपके मार्क्स अच्छे क्यों बनते हैं, जब टीचर जो आपका पेपर चेक कर रही हैं उन्हें पता चलता है कि हाँ भाई बच्चे ने रियल लाइफ एग्जाम्पल्स लिखे हैं। मैं तुम्हें जब पढ़ाती हूँ जब तुम मुझसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स की पीडीएफ लेते हो, नोट्स लेते हो, विद एग्जाम्पल्स तुम्हें सारे क्वेश्चंस मिलते हैं। वो इसीलिए मिलते हैं ताकि तुम ज़्यादा से ज़्यादा एग्जाम्पल्स लिख सको। इसके साथ साथ अगर आपको IGNOU से किसी भी ईयर के किसी भी कोर्स का कोई भी असाइनमेंट चाहिए हो, Solved Assignment या फिर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स की पीडीएफ चाहिए हो, गेस पेपर्स चाहिए हो, तो Level Up Learning का कॉन्टैक्ट नंबर तुम्हें वीडियो पर शो हो रहा होगा, वहां से कांटेक्ट करके तुम पीडीएफ्स ले सकते हो जो कि तुम्हारी प्रिपरेशन में तुम्हें मदद करेगा। तो बैक टू द वीडियो. अब जैसे सेकंड पॉइंट लिखा, यहाँ पे हेडिंग लिखी, हेडिंग लिखने के बाद मैंने उसको ऐसे एक्सप्लेन कर दिया। ये एक लाइन ना यहाँ से स्टार्ट करी, ये शिक्षा कार्यक्रम यहाँ लिखने के बजाय यहाँ से लिखने का ये फायदा होता है कि हमारी जो हेडिंग है वो ऊपर से ही अलग अलग दिखती रहती है। वो लिखी, उसके बाद उदाहरण लिख दिया। थर्ड पॉइंट लिखा, ऐसे ही उसका लिखा, उसका भी हमने यहाँ पर उदाहरण लिख दिया। फोर्थ पॉइंट लिखा, उसको एक्सप्लेन करा, यहाँ पर उदाहरण लिख दिया। फिफ्थ पॉइंट लिखा, उसको एक्सप्लेन करा और यहाँ पर उसका उदाहरण आ गया। एंड में निष्कर्ष, कंक्लूजन जरूर लिखना होता है। कंक्लूजन से क्या होता है कि हम अपने पूरे दस मार्क्स के क्वेश्चन को कैसे रैप अप कर रहे हैं, हमने पूरा क्या समझा वो लिख दिया। तो अब आप देखोगे कि दस मार्क्स का क्वेश्चन मैंने तीन शीट्स पे कितने प्रॉपर बेस्ट तरीके से लिखा है। अब देखो एक बहुत प्रैक्टिकली बात बताऊं, जब आपका दस मार्क्स का क्वेश्चन होता है ना तो दस में से दस तो किसी को नहीं मिलते, ज्यादा से ज्यादा जब आपका आंसर बहुत अच्छा होता है तो नौ ही मिलते हैं, दस तो मिलते भी नहीं है। तो जब आप इस हिसाब से आंसर लिख कर आओगे ना, आपको पक्का से भी पक्का नौ मार्क्स मिल जाएंगे क्वेश्चन में। कैसे लिखोगे? पहले सुंदर सुंदर हैंडराइटिंग में आपने थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दिया क्वेश्चन में जो पूछ रहे हैं, फिर उसका फ्लो चार्ट बना दिया, मेन मेन पॉइंट्स लिख दिए, मेन मेन पॉइंट्स को विद एग्जाम्पल्स लिख दिया, पांच पॉइंट्स लिख दिए और एंड में निष्कर्ष लिख दिया, कंक्लूजन की हमने पूरे पेपर से क्या समझा। उसके बाद आप क्या करोगे, ऐसे ही यहाँ पर प्रश्न एक क था, यहाँ पर बॉक्स बनाकर लिख देना प्रश्न एक ख और उसका भी ऐसे स्टार्ट कर देना। ऐसे करते जाओगे तो प्रॉपर थर्टी पेजेस में आपके पूरे पांचों क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाएंगे। अब एक और बात, मैं तो देखो जब पेपर अटेंड करती थी ना, तो जैसे ही मेरे पास क्वेश्चन पेपर आया, मैंने देखा कोई पांच क्वेश्चन अटेंड करने हैं, तो मैं देख लेती थी कि मुझे कौन से पांच क्वेश्चन अटेंड करने हैं। पहला क्वेश्चन पढ़ा, क और ख दोनों आते हैं मुझे, ठीक है मैं ये कर लूंगी। दूसरा पढ़ा, इसके भी दोनों पार्ट्स मुझे आते हैं, मैं कर लूंगी, ठीक है। तीसरा पढ़ा, नहीं यार ये मुझे थोड़ा थोड़ा लग रहा है अच्छे से नहीं आता, ठीक है मैं ना क्रॉस मार लूंगी कि ये क्वेश्चन मुझे नहीं करना। फोर्थ पढ़ा, फटाफट से क ख ग, हाँ ये तीनों आसान लग रहे हैं, मैंने पढ़ रखे हैं, मैं कर लूंगी। पांच पढ़ा, हाँ ये दोनों भी आसान लग रहे हैं, मैं कर लूंगी। सिक्स्थ पढ़ा, ये भी आसान लग रहे हैं, मैं कर लूंगी। सेवेंथ नहीं, नहीं आता, चलो कट मार दिए। तो हमारे पास एक दो तीन, मतलब ये फोर्थ क्वेश्चन, फिफ्थ क्वेश्चन और ये सिक्स क्वेश्चन, एक दो तीन चार पाँच, पांच क्वेश्चन हो गए ना। मैं ये पांच क्वेश्चन अटेंड करूंगी। जब आप प्रश्न एक कर रहे हो तो प्रश्न एक लिखोगे, दो कर रहे हो तो प्रश्न दो लिखोगे। अगर आप प्रश्न चार कर रहे हो, तीन छोड़ दिया है तो नंबर आप चार ही लिखोगे, प्रश्न चार और उसको, प्रश्न पांच और उसको, फिर प्रश्न छह और उसको एक्सप्लेन करोगे, ठीक है। हर मगर आपने, आपको कितने मिलते हैं, तीन घंटे मिलते हैं पेपर के लिए। क्वेश्चन करने हैं आपको पांच, मान के चलना कि आपको हर क्वेश्चन आधे घंटे में निपटाना है, मतलब आधे घंटे में कंप्लीट करना है। आधे आधे घंटे में जब आप कंप्लीट करोगे तब जाके आपका टू आवर्स थर्टी मिनट्स में पेपर कंप्लीट होगा। ये आपको भी पता है, ये मुझे भी पता है कि जो हम टाइम सोच कर चलते हैं ना उसमें कभी कंप्लीट नहीं होता। जैसे पहला क्वेश्चन में हम हमेशा इतना भावुक हो जाते हैं कि यार ये तो मुझे अच्छे से आता है, बहुत अच्छे से लिखूंगी, तो वो ज़्यादा टाइम ले जाता है। तो आप ये एक्स्ट्रा थर्टी मिनट्स मान के चलना कि आपके पास है, ताकि कोई आंसर अगर थर्टी मिनट्स की जगह आपका फोर्टी मिनट्स में हो रहा है या फोर्टी फाइव मिनट्स में हो रहा है तो आपको एंड में हबड़ा तबड़ी ना मचे, कोई दिक्कत ना हो और टाइमली पेपर कंप्लीट हो जाए। हर क्वेश्चन के लिए थर्टी मिनट्स लेकर चलना। तो जैसे क पार्ट है दस मार्क्स का, ये मान के चलो पंद्रह मिनट में करना है, उसका ख पार्ट पंद्रह मिनट में करना है। इस हिसाब से जब आप अपना पेपर को अटेंड करोगे विद प्रॉपर प्रेजेंटेशन तो आपके पक्का एटी परसेंट से ज्यादा मार्क्स आएंगे। इसके साथ साथ मैं अपने चैनल पर IGNOU के सारे अपडेट्स डालती रहती हूँ, स्पेशली जो मेरे dece के स्टूडेंट्स हैं, अगर उनको dece के किसी भी ईयर का Solved Assignment लेना हो, प्रोजेक्ट लेना हो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स लेने हो, एग्जाम प्रिपरेशन कोर्स लेना हो, Level Up Learning का कॉन्टैक्ट नंबर तुम्हें वीडियो पर शो हो रहा होगा, वहां से कॉन्टैक्ट करके ले सकते हो। या फिर अगर आप IGNOU से कोई और कोर्स कर रहे हो, कोई भी कोर्स कर रहे हो आप IGNOU से, तो उसके किसी भी ईयर के, चाहे हिंदी मीडियम हो या इंग्लिश मीडियम के, आपको Solved Assignment चाहिए या एग्जाम से पहले गेस पेपर चाहिए, तो Level Up Learning के कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉन्टैक्ट करके ले सकते हो। हमारा Telegram channel level up learning one के नाम से है, जिसका लिंक मैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप उसे भी ज्वाइन कर सकते हो। बाकी अपडेट्स के लिए वीडियो को लाइक करके बता देना कि वीडियो कैसी लगी और नीचे कमेंट करके बता देना अगर दस मार्क्स का ये क्वेश्चन होता तो तुम मुझे दस में से कितने मार्क्स दोगे, नीचे कमेंट करके जरूर बताना। अपने फ्रेंड्स के साथ इसको जरूर शेयर कर देना ताकि उनको भी ये अच्छा तरीका पता चल जाए एग्जाम कैसे अटेंड करते हैं। दस मार्क्स का क्वेश्चन अच्छे से एक्सप्लेन करा, फ्लो चार्ट बनाया, सारे के सारे हमने एग्जाम्पल्स पांच पॉइंट्स लिखे विद एग्जाम्पल्स और निष्कर्ष लिख के अपने आंसर को रैप अप कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन नए पेज से ऐसे स्टार्ट कर दिया, प्रश्न एक ख पार्ट, और वहां से उसके लिए भी हमारे पास तीन शीटें हैं। पेपर मिलते ही देख लेना आपके बुकलेट में कितनी शीटें हैं और उसको डिवाइड कर लेना अपने आंसर्स के हिसाब से, ताकि पेपर में कोई भी दिक्कत ना आए। Thank you.